दूसरा बात सुनो क्या कि ये ख़त्म जैसे ही होगा आज या फिर कल, उसके बाद एनसीईआरटी का इसका एमसीक्यू, ठीक है, एनसीईआरटी का प्लस तुमको यहाँ से जो भी मिलेगा उसका भी, इस दोनों का कम से कम 30-40 एमसीक्यू प्लस एम जो तुम्हारा उससे एनसीईआरटी का एमसीक्यू, मतलब 50-60 एमसीक्यू एक चैप्टर से कराएंगे। दूसरा चीज़ तुम्हारा शॉर्ट क्वेश्चन भी कराएंगे, लॉन्ग क्वेश्चन भी कराएंगे और पूरा चैप्टर का रिव्यू भी कराएंगे, जो कि तुम लोग पढ़ के खुद समझ जाओगे इस चैप्टर में क्या लिखा हुआ था क्या नहीं लिखा हुआ था, अगर तुम लोग कायदे से क्लास किए होगे तब, ठीक है। मतलब कायदे मतलब क्या, एकदम सामने बैठ के एकदम साथ साथ मेरे चले होगे तब, अगर नहीं चले होगे तब फिर लगेगा क्या कि नल में पानी आ रहा हो, दुनिया अच्छी चल रही है। अब दूसरा बात सुनो, क्या हम लोग बात किए थे क्या कि जब ब्रिटिश यहाँ पे आती है, कैसे आई पता है, क्यों आई पता है, चलो क्यों आई वो भी पता है, क्योंकि टर्की क्या किया था, उस रास्ते को ब्लॉक कर दिया था।
Yes sir. Yes sir.
पंद्रह मिनट में पूरा रिकैप कर रहे हैं, सुनो, क्योंकि टर्की रास्ते को ब्लॉक किया था, इसके लिए क्या था, इनको टैक्स लग, लगता था, इसके लिए लोग सी के रास्ते से सबसे पहले कौन आते हैं, पोर्तुगीज, उसमें कौन है, वास्को Da Gama.
Vasco da Gama.
कब आए थे, डेट,
1498. Twenty में।
ठीक है, चलो ये चीज़ अच्छा लगा। ट्वेंटी मई फोर्टीन नाइन्टी एट को वास्को डिगामा आए थे। कैसे आए थे पता है, चार से एक सौ अठारह सेलर सब चीज़ लिखे हो, ठीक है, लिखे हो। अच्छा, उसके बाद समझो क्या, इनको जब यहाँ पे आ रहे थे इंडिया, तो इनको जो नहीं आया था एकदम ध्यान से समझना, पूरा समझ में आ जाएगा अगर थोड़ा सा भी छूट रहा है तो। तो इनको रास्ता देखा हुआ नहीं था, क्योंकि समुद्री इलाका था, समुद्री में मार्ग पता नहीं चलता है। तो वहां पे कौन थे, अब्दुल माजिद, ठीक है। अब्दुल माजिद क्या करते हैं, इनको रास्ता बताते हैं। अब्दुल माजिद कौन है, गुजरात के एक व्यापारी थे, वो इनको लेकर के आते हैं। फाइनली यहाँ पे आके इनका मस्त स्वागत वागत हुआ, फिर अपना जिंदगी बढ़िया से चल रहा था। तुमको देखने को क्या मिलता है, जब यहाँ पे ब्रिटिश यहाँ पे आती है तो यहाँ का सिचुएशन कुछ और रहता है, और पहले यहाँ के सब चीज़ को समझ रहे होते हैं सब। ये दूसरा चीज़ क्या कि यहाँ पे तुम्हारे बहुत सारे दूत को भेजा गया, मैसेंजर को भेजा गया, जिसमें कि तुम्हारे आए, लेकिन उनको परमिशन नहीं मिल रहा था, क्योंकि यहाँ पे पोर्तुगीज लोग भी थे जब ब्रिटिश आई उसके बाद तक। अच्छा, जब नहीं मिलने लग गया उसके बाद क्या होता है कि यहाँ पे औरंगजेब का डेथ होता है इंडिया में। कब डेथ होता है, 1707।
सत्रह सौ सात।
जैसे ही इनका डेथ होता है उसके बाद यहाँ की जो मुगल थी वो क्या हो गई, मुगल धीरे धीरे डिक्लाइन करना शुरू कर देती है। जैसे ही मुगल डिक्लाइन करती है, इस चीज़ का फायदा कौन उठाते हैं, ब्रिटिश। बिना पूछे कलकत्ता के फोर्ट में क्या होने लग जाता है, काम करना शुरू कर दिया जाता है। इसी गुस्सा में क्या करते हैं, यहाँ से जाते हैं तुम्हारे बंगाल के राजा, वो क्या करते हैं, बंद कर देते हैं। उसमें कितने लोगों को मार दिया जाता है, एक सौ बाईस, मतलब कि एक सौ बाईस लगभग लोगों को मार दिया जाता है। इसको क्या माना, इसको क्या बोला गया था, ब्लैक होल ट्रेजेडी, याद होगा। चलो, जैसे ही ये घटना होती है उसके बाद तुमको क्या होता है कि यहाँ से रॉबर्ट क्लाइव भी निकलते हैं इस गुस्सा को दिखाने के लिए कि इतने आदमी को क्यों मारे थे। और पहला चीज क्या होता है, सबसे पहले वहां पे पलासी का युद्ध होता है। कब होता है,
सत्रह सौ
डेट twenty third June seventeen fifty seven.
Twenty
जैसे ही ये होता है उसके बाद क्या होते हैं, यहाँ से ये लोग मिलके बंगाल के नवाब, अवध के नवाब, मुगल के नवाब मिलके क्या करते हैं, एक अलायंस बनाते हैं। किसके खिलाफ? ब्रिटिश के खिलाफ। मतलब क्या, इधर इंडिया से तीन लोग, इधर अकेले ब्रिटिश। तुमको देखने को क्या मिलता है, जब लड़ाई होता है तो उसमें हारते कौन है? अलायंस। हार जाती है ब्रिटिश, जीत जाती है। इस लड़ाई को क्या बोले थे? बैटल ऑफ बक्सर। हुआ कब था?
seventeen sixty four twenty third October.
date Twenty second October, ठीक है चलो मिल रहा है, हाँ हाँ चलो ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर ट्वेंटी थर्ड, लेकिन कभी भी आए तो ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर ही मारना, ठीक है।
दोनों दिन हुआ था।
तो ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर को ये चीज हो रहा है। जैसे ही बक्सर खत्म होता है तो ब्रिटिश को क्या मिल जाता है? दीवानी राइट्स मिल जाता है, जिसमें क्या बोला गया कि आप लैंड पे आराम से रिवेन्यू ले सकते हैं। सबसे पहले ब्रिटिश कहाँ पे कब्जा की थी? बंगाल पे। आ जाओ, सबसे पहले जैसे ही ब्रिटिश बंगाल पे कब्जा करती है, उनको लैंड रिवेन्यू मिल गया कि टैक्स लेना है, तो यहाँ पे वो क्या लेके आते हैं? परमानेंट सेटलमेंट। कौन से एरिया में? बंगाल के एरिया में। अब देखो जब यहाँ पे परमानेंट सेटलमेंट आता है तो यहाँ पे बात क्यों लाया गया था परमानेंट सेटलमेंट? क्योंकि एग्रीकल्चर यहाँ के डाउनफॉल में चल रही थी, तो इनको क्या बोला गया कि अगर ऐसा कुछ लाएंगे तो इन लोगों के पास क्या हो जाएगा, फिक्स्ड अमाउंट रहेगा कि इतना ही टैक्स हमको पे करना है।
एग्रीकल्चर
था यही ना परमानेंट सेटलमेंट में। जब फिक्स्ड अमाउंट हो जाएगा तो कोई आदमी ज्यादा प्रॉफिट करेगा तो अपना खर्च कहाँ करेगा, सीधे एग्रीकल्चर में ही करेगा और एग्रीकल्चर एक समय बूम करेगा, ऐसा इन लोगों का मानना था। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम ये लोग और क्या किए कि जो तुम्हारा टैक्स कलेक्शन होगा इसको कौन करेंगे, जमींदार करेंगे। खुद क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि खुद अगर जाएंगे पैसा मांगने तो उनका इज्जत क्या होगा, थोड़ा कम होगा। इसके लिए एक जमींदार अपॉइंट था, जमींदार जाकर के लेता था। और एक नियम क्या था कि अगर जम, जमींदार को उसके बदले में क्या करना होगा, पैसा देना होगा, पैसा मिलेगा जो जमींदार लेकर के आएगा उसके एवज में, और उसको एनुअल इनकम भी उसका मिलेगा। तो कुल मिला के बात क्या था कि जमींदार पूरी तरह से फायदे में था। चलो इसके बाद तुम इसी को क्या, कौन लाए थे परमानेंट सेटलमेंट, कब लाए थे?
seventeen ninety three.
अच्छा कॉर्नवालिस कौन है पता है? कौन थे Commander?
British commander.
कब? जब वार ऑफ इंडिपेंडेंस चल रहा था अमेरिका में तो वहां पे उनको हार गए थे, उसी कारण से फिर यहाँ आए थे। चलो उसके बाद तुमको क्या देखने को मिलता है, परमानेंट सेटलमेंट में क्या हो गई कि ये जमींदार जाएंगे, जाके पैसा लेकर के आएंगे, ये सारा कुछ। अगर जमींदार उस पैसा को नहीं दे पाएगा, मान के चलो ब्रिटिश फिक्स रखा है कि तुमको सौ रुपए टैक्स देना है, और अगर सौ रुपये इकट्ठा नहीं हुआ तो हम क्या करेंगे, तुम्हारे संपत्ति का ऑक्शन कर देंगे, नीलामी कर देंगे, ठीक है। और नीलामी में जो भी पैसा होगा मेरा हो जाएगा, जो टैक्स के लगे वो भी मेरा हो जाएगा। तो इस तरह से तुमको क्या देखने को मिलता है, जमींदार के साथ ये एक ड्रॉबैक था परमानेंट सेटलमेंट का, जमींदार को प्रॉब्लम फेस करना पड़ता, ठीक है। इसी के साथ तुमको धीरे धीरे क्या देखने को मिलता है कि धीरे धीरे जमींदार क्या होने लग जाते हैं, अपना पावर को धीरे धीरे खोना शुरू कर देते हैं। अच्छा, क्यों आखिरकार जमींदार पैसा को नहीं जाके दे पा रहे थे, उसके पीछे रीजन क्या क्या था? सबसे पहला कि इन्हीं इनिशियल डिमांड, बिना देखे बताना, ठीक है, इनका इनिशियल डिमांड बहुत ज्यादा हाई था। दूसरा चीज क्या था कि क्रॉप फेलियर हो चुका था, क्योंकि अब इंसान के पास पैसा ही नहीं था कि वो जाकर के पैसा दे पाए। किसान के पास पैसा रहेगा तभी तो वो जाके टैक्स देगा, अब मेरे पास पैसा ही नहीं तो हम टैक्स देंगे कैसे, ठीक है। तीसरा चीज क्या था?
जमींदार को पंक्चुअल रहना पड़ेगा, अगर नहीं रहेगा तो
हाँ, सनसेट लॉ, ठीक है, कि उनको बोला गया कि सूर्य मान के चलो अगर डिसाइड है कि 9 जनवरी, तो 9 जनवरी के सूर्य ढलने के पहले ही तुमको ला करके देना होगा। अगर सूर्य ढलने के बाद तुम आ रहे हो, ठीक है, मतलब साढ़े पाँच छः बजे कि चलो चाय पी के ही जाते हैं, अगर वैसे में तुम आओगे तो तुम्हारा क्या हो जाएगा, हम डेट नहीं मानेंगे और फिर तुम्हारा संपत्ति को ऑक्शन कर देंगे। अब देखो इंडिया में ये सब चीज़ होता है कि अगर तुम अपने घर में भी पैसा मांगोगे ना अपने पेरेंट्स से कि पैसा दो जाना है, तो वो बोलेंगे अच्छा जाएगा तब दे देंगे, समझे, ये सारा नियम होता है। अब तुम जाएगा फिर धीरे धीरे शाम हो ही जाता है, तो वो पैसा फाइनली मिलते मिलते तो इंसान को पैसा मिल नहीं पाता था, तो जमींदार को तो कैसे जाकर के देगा। तो सनसेट लॉ था कि तुमको पंचुअल होना होगा, नहीं होगा तुम्हारा ऑक्शन कर दिया जाएगा। चौथा चीज क्या था?
जमींदार का पावर लिमिटेड कर दिया
पावर लिमिटेड कर दिया गया था कि तुम अब कभी अपने साथ तुम्हारा जो जुडिशरी पावर था कि मान के चलो कि टैक्स नहीं देगी, मान के चलो अनुप्रिया के पास गए टैक्स देने के, अनुप्रिया बोले मन नहीं है देने का, तो हम इसके खिलाफ एक्शन नहीं ले सकते क्योंकि मेरे पास कोई मेरे दाएँ बाएँ बॉडीगार्ड भी नहीं है, या जो हम जिद भी कराएँ कि नहीं दे रही है पावर दिखाओ, ठीक है, ऐसा कुछ भी तुमको चीज देखने को नहीं मिलता है। तो इस तरह से क्या होने लगा जमींदार के पास ये चार रीजन था जिस कारण से जमींदार पैसा नहीं दे पा रहा था, ठीक है, चारों रीजन पता है। इसी चीज में तुमको कौन देखने को मिलते हैं? जोतेदार। जोतेदार कौन होते थे? रिच पीजेंट।
पीजेंट
सबसे पहले जोतेदार का जिक्र कहां मिला था? महेंद्र सिंह धोनी, हाँ, दिनाजपुर डिस्ट्रिक्ट, और तुम्हारा
नहीं, दिनाजपुर डिस्ट्रिक्ट में। फ्रांसिस बुचानन किया।
बुचानन जो है अपने लिखे थे दिनाजपुर डिस्ट्रिक्ट में सबसे पहले तुमको देखने को मिलता है। और इसके लिए अलग-अलग वर्ड भी यूज हुआ है, तुमको पता है, हालोदार और फिर अलग-अलग तुम लोग पढ़े हो।
शांतिदार और मंडल।
चलो अब उसके बाद तुमको देखने को क्या मिलता है, ये एक ऐसा क्लास था जो कौन रहता था, जो गांव में रहता था और क्या होता था, अमीर होता था। इसी के साथ तुमको देखने को क्या मिलता है, ये लोग क्या करने लगे ना, तुमको ज-, देखने को क्या मिलता है कि ये लोग क्या करने लगे, क्योंकि इनका लैंड था, क्योंकि ये क्या रहते थे, गांव में रहते थे, तो ये कोई भी ज-, अगर जमींदार कहाँ रहता था, अर्बन एरिया में रहता था, शहर में रहता था, बस टैक्स के समय में क्या आता था, वो गांव आता था। अब क्योंकि ज-, जोतेदार जो है वो शुरू से गांव में रह रहे हैं, तो वो अगर जमींदार आ रहा होता तो क्या बोल देते थे, पैसा मत देना, समझ में आया? तो ज्यादा पावर किसका था, जोतेदार का था। दूसरा चीज क्या, जब ऑक्शन हो रहा होता था, जब नीलामी हो रहा होता था, तो संपत्ति को खरीदता कौन था, जोतेदार, क्योंकि जोतेदार क्या थे, रिच पीजेंट थे। ये सारा कुछ तुमको देखने के बाद इ-, इसमें क्या मिलने लगा कि जोतेदार धीरे धीरे और भी ज्यादा पावरफुल होने लग गए और जमींदार धीरे धीरे डिक्लाइन कर रही है। ये तुमको पता ही है, सबसे ऊपर में कौन थी, कंपनी थी। सबसे कोई पैसा ले रहा है, पैसा ले रहा है, लेकिन फाइनली पैसा कहाँ पहुंच रहा था, ब्रिटिश के पास। अब मान के चलो कि विकास को हम पैसा दिए तो मेरे मन में क्या रहेगा, मेरा विकास कौन करेगा, विकास ही करेगा ना, मेरे मन में तो ऐसा ही रहेगा। लेकिन फिर विकास पैसा ब्रिटिश को जाके दे रहा है, तो ये चीज हम थोड़ी देखने के लिए जा रहे हैं कि कहाँ जाके पैसा दे रहा है। हम क्वेश्चन किससे करेंगे, इससे करेंगे कि क्यों नहीं हो रहा है मेरा विकास, ठीक है। तो ये सारा कुछ तुमको देखने को मिलता है इस चीज में। अच्छा, अब ये था तुम्हारा जोतेदार जमींदार वाला इशू चल रहा था। अब जमींदार इससे बचने के लिए क्या किए, क्योंकि ये कानून आ गई थी कि जो महिलाओं के नाम पे अगर होगा जमीन तो उसका ऑक्शन नहीं होगा, ब्रिटिश उसको नहीं लेगी।
नहीं होगा।
तो जमींदार जितना भी जमीन था, जितना भी संपत्ति था, किसके नाम पे करने लगे, अपने वाइफ या अपनी मम्मी के नाम पे।
वाइफ के नाम
सबसे वाइफ के नाम पे मत करो, ठीक है, मम्मी के नाम पे। चलो एकदम ये अभी से तुम लोग ऐसे करते हो, वाइफ के नाम पे नहीं बोलो, हम भी जब लिखे भी एक बार तो वाइफ के नाम पे स्लैश मम्मी के नाम पे ऐसे बोलो, ठीक है। चलो उसके बाद तुमको देखने को क्या मिलता है, ए, एक चीज तो ये, दूसरा चीज क्या है, अपने साथ क्या रखने लगे, लथियाल को रखते थे। इनके जमीन के पास कौन रहता था, लथियाल लोग। लथियाल कौन होते हैं, जो कि लाठी लेकर के खड़े रहते थे, बॉडी बिल्डर टाइप। कोई भी इंसान उनके जमीन में जा रहा होता था या उनके महल में घुस रहा होता था, ये लोग क्या करते थे, मारते थे, और जो इंसान खरीदा वो क्या करता था, यहाँ से उठ के चुपचाप भाग जाता था, और फाइनली जमीन उन्हीं के पास है। तीसरा चीज क्या करते थे, फिस्टिशियस सेल, ठीक है, जो नीलामी होती थी वो क्या होती थी, सिर्फ दिखावटी होती थी, उसमें उन्हीं का आदमी पहुंच जाता था और जाकर के नीलामी करता था। उसमें जो वर्धमान का हुआ था कब हुआ था,
seventeen ninety seven
हर चीज का आंसर विकास, ठीक है। चलो उसके बाद जब इतना ही सारा कुछ हो रहा था, देखो आज पूरे क्लास में आज का दिन ही सिर्फ इसी के नाम पे था हमको लग रहा है। चलो उसके बाद देखो क्या हो रहा है कि ब्रिटिश, ब्रिटिश के एक मना मोनोपोली मिला हुआ था कि सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी क्या करेगी, जा करके ट्रेड वगैरह सब काम करेगी। लेकिन इस कारण से क्या होता है, और भी कंपनी को बुरा लगता है कि हम क्यों नहीं जाएं चाइना और क्यों नहीं जाएं इंडिया। तो इसके लिए लोग क्या कर रहे होते हैं, वहां पे आवाज उठा रहे होते हैं पार्लियामेंट में कि ईस्ट इंडिया कंपनी कर क्या रही है, क्या नहीं रही है, पता तो करिए। तो जब इसका पता चलता है तो उसको क्या किया जाता है, रिपोर्ट में लिखा जाता है, first report, second report, third report. तो हम लोग फिफ्थ रिपोर्ट का जिक्र कर रहे हैं। फिफ्थ रिपोर्ट कब आया था, 1813 में।
eighteen thirteen
चलो इसमें हम लोग क्या देखते हैं, कितने पेज का था और कितने पेज में बात हुआ था, 800 में बात किसका चला था, सिर्फ और सिर्फ जमींदार फेल हो रहा है, जमींदार नहीं दे पा रहा है, ये सब चीज़ फिर जमींदार और टैक्स के बारे में, ऑक्शन के बारे में जिक्र मिलता है।
one thousand two eight hundred
हम लोग ये भी बात किए थे कि इसमें हम लोग ये भी जान गए थे कि यहाँ की कंपनी क्या हो गई थी, धीरे धीरे करप्ट हो गई थी, यहाँ के एम्प्लॉय बहुत ज़्यादा करप्ट हो गए थे, हमको इसी रिपोर्ट से पता चलता है। इसके बाद बहुत सारे लॉ भी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी लाती है, जिसमें कि रेगुलेटिंग एक्ट, चार्टर एक्ट तुम लोग आगे पढ़ोगे। अब बात सुनो क्या, जब इतना सब कुछ चल रहा होता था, इसमें तुमको और क्या देखने को मिलता है कि ये सारा कुछ दिखावटी था, क्योंकि ये रिपोर्ट में जितना भी बात है वो सच नहीं लिखा जा रहा था, क्योंकि लिखने वाले कौन थे, ब्रिटिश थे, तो वो बढ़ा चढ़ा करके लिखते थे, ठीक है। वो ऐसे लिखते थे कि जमींदार का हालत बहुत खराब है, आज आके हमको सॉरी बोला, ठीक है, नाक लगड़वाएं, लेकिन एक्चुअल में ऐसा कुछ नहीं होता था। लेकिन कुछ बढ़ा करके अपना इज्जत को ढकने के लिए कि हम लोग बहुत ज़्यादा पावरफुल हैं यहाँ पे, ऐसा रिपोर्ट में दिखाया जाता था, लेकिन ग्राउंड लेवल पे ऐसा कुछ भी नहीं था। चलो इसके बाद तुमको क्या देखने को मिलता है, हम लोग हो और प्लग पढ़े थे, ये कौन यूज करते थे, और ये संथाल।
Pahadiyas
अब सुनो, पूरा कहानी याद है, पहाड़िया लोग क्या बोलते हैं?
yes sir.
सिर्फ और सिर्फ हो का ही यूज करेंगे।
Shifting cultivation.
क्यों? क्योंकि वो लोग शिफ्टिंग कल्टीवेशन करते थे, झूमर खेती करते थे, जिसमें कि वो लोग कभी भी रिसोर्स को खराब नहीं करना चाहते थे। लैंड का अगर यूज भी करना तो कम मात्रा में करेंगे, ज्यादा अंदर तक गड्ढा नहीं करेंगे, ऐसा इनका मानना था। उससे क्या होगी, लैंड खराब हो जाएगी, ठीक। तो वो लोग सिर्फ उसका यूज करते थे। कौन आया फिर यहाँ पे? फ्रांसिस बुचानन। कौन से एरिया में वो घूम रहा था? हिल्स, गुज्जर हिल्स में। तो उसको क्या दिखता है? गुज्जर हिल्स में उसको रॉकी सॉइल देखने को मिलता है। रॉकी सॉइल में इनको क्या देखने को मिलता है दोबारा, कि वहां पे कोई ह्यूमन लेबर के साथ वहां के लैंड को कल्टीवेबल बनाया गया है। तो वो पता लगाते हैं कि आखिरकार इसको किया कौन है। तो क्या पता चलता है कि ये कौन किया है, संथाल्स लोग किए। तो फाइनली संथाल्स कहाँ के थे? बंगाल में। कब आए थे? सेवनटीन हंड्रेड एटीज में। फिर उनको वहां से यहाँ लाया जाता है, कहाँ पे? एटीन हंड्रेड में कहाँ पे लाया जाता है? पहाड़ियाज वाले एरिया में। क्यों लाया जाता है कि इन पहाड़ियाज को क्या सिखाओ कि कैसे हो तुम्हारा प्लग से खेती होता है। क्यों? क्योंकि इनको क्या करना था, उस एरिया को ज्यादा बढ़ा करके एग्रीकल्चर लैंड में बदलना था, ठीक है। तो ये लोग चाह रहे थे एग्रीकल्चर बढ़ जाए, इसके लिए लोग क्या लेके आए तुम्हारा एटीन हंड्रेड में संथाल को। जब संथाल यहाँ पे आते हैं तो क्या देखने को मिलता है कि यहाँ पे भी लड़ाई झगड़ा चल ही रहा था। तुमको पता है सिर्फ इंपॉर्टेंट क्या सुनो, भागलपुर के कलेक्टर कौन थे?
Francis, uh, नहीं सर, फ्रांसिस का अगस्टस क्लीवलैंड।
अगस्टस क्लीवलैंड, ठीक है। तो वो लोग भी क्या किए, वहां पे पैसिफिकेशन चला, लेकिन उसमें भी क्या हुआ, पहाड़िया लोग नहीं नेगोशिएट किए। बोला गया कि तुम्हारे जो भी चीफ होंगे उनको क्या होगा, अलायंस मिलेगा, लेकिन चीफ भी राजी नहीं होते हैं। फिर जब संथाल भी आते हैं, संथाल के साथ भी क्या होता है, इनका लड़ाई झगड़ा चलता है। ये लोग क्या करते हैं, थोड़ा ऊपर शिफ्ट होते हैं पहाड़ के, बताए थे कि नहीं बताए थे? पहाड़िया लोग ऊपर शिफ्ट होते हैं, उसी एरिया में क्या मिलता है, संथालों को रहने का बस्ती मिल जाता है। उस एरिया को क्या बोला गया, जिसमें संथाल को लैंड मिला, उस लैंड को क्या बोला जाता है? हाँ, दामिने को, ठीक है, दीवाने को नहीं, ठीक है, दामिने को, ठीक है। सुनो, दामिने को वाला एरिया बोला जाता है। दामिने को में क्या था, ये लोग रहते थे। बोला गया क्या कि तुमको सिर्फ क्या करना है, दस साल में one by three land, one by ten land क्या करना है, सिर्फ एग्रीकल्चर लैंड में बदल देना है, तुमको यहाँ पे रहने का टैक्स नहीं लगेगा। जब ये लोग इस काम को कर रहे थे तो क्या हो गया, जब पूरी तरह से जब एग्रीकल्चर लैंड हो गया, तब संथाल को क्या बोला गया कि अब तुम यहाँ से हटो, अब यहाँ पे हम लोग आएंगे और ये लैंड में तुमको क्या करना होगा, टैक्स देना होगा, ठीक है, टैक्स देना होगा। तब इन लोगों को क्या रियलाइज होता है कि ये एरिया क्या था, सिर्फ और सिर्फ मेरा था, तो फिर आप लोग अचानक से कैसे आ गए। और तुमको क्या देखने को मिलता है कि ये लोग क्या कर रहे होते हैं, इसके खिलाफ प्रोटेस्ट करते हैं, रिवोल्ट होता है। उसके बाद फाइनली डिसाइड किया जाता है क्या, संथाल परगना का एरिया तुम लोगों को मिलेगा। संथाल परगना का एरिया कहाँ से कहाँ तक था, एरिया कितना,
भागलपुर से
चलो उसके बाद तुमको फिर देखने को क्या मिलता है, जब ये सारा कुछ हुआ फाइनली यहाँ पे ये डिस्प्यूट भी खत्म हो गया, वहाँ पे लैंड भी क्या हो गया, एग्रीकल्चरल लैंड को ये लोग बदल दिए। पहाड़िया को देखो चुपचाप दबा दिया गया, कौन आके दबाया, संथाल लोग। दिमाग किसका था, ब्रिटिश का। तो तुमको देखने को क्या मिला, finally permanent agriculture permanent settlement यहाँ पे शुरू हो गया है, ठीक है। उसके बाद तुमको क्या देखने को मिलता है, यहाँ के जब ये हो गया, फिर यहाँ के लैंड कि, किसान को क्या दिया जा रहा था, लोन दिया जा रहा था, ये भी बात किए थे। जब लोन मिल रहा था तो किसान लोग क्या हो गए, कर्ज के तले दबते चले गए। कौन वाले एरिया में, तुम्हारा बम्बई दक्कन वाले एरिया में। जब कर्ज में बहुत ज्यादा दब गए तो ये लोग क्या किए, रिवोल्ट किए। किसके खिलाफ, स्टार्टिंग में मनी लैंडर्स के खिलाफ। उसके बाद क्या हो गया, ये लोग दुकान के बही खाता को भी क्या करने लगे, जलाना शुरू कर दिए। और रिवोल्ट धीरे धीरे कहाँ से शुरू, कहाँ से हुई थी, सूपा से। फिर कितना स्क्वायर फीट में फैली थी, 6500 देख के, ठीक है। अच्छा चलो तब बहुत बढ़िया, ठीक है। धीरे धीरे पूरा जब ये फैल जाता है तो तुमको क्या देखने को मिलता है कि ये लोग जो तुम्हारे मनी लैंडर्स थे वो लोग क्या होने लगे, अपने गांव भागना शुरू कर दिए। क्यों? क्योंकि इनके खिलाफ ये लोग क्या करने लगे, प्रोटेस्ट करने लगे। ये लोग पहले तो उनके बही खाता, उनके अकाउंट बुक को जलाना शुरू किए, उसके बाद क्या करने लगे, उन्हीं को मारना शुरू कर दिए, ठीक है। मतलब जो, जो तुम्हारे मनी लैंडर्स थे उनके ही। तो फिर वो क्या करने लगे, धीरे धीरे अपने गांव की तरफ भागना शुरू हो गए। तुमको ये सारा कुछ पिछले क्लास में देखने को मिलता है। और उसके बाद जब ये सारा कुछ हो रहा था, लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे मनी लैंडर्स के खिलाफ, ये सब के खिलाफ, तो ब्रिटिश को रियलाइज हुआ कि फिर से क्या होने वाला है, 1857 होने वाला है। इसके लिए क्या किया गया, वहां पे बहुत सारे ट्रूप्स को डाला गया, वहां पे बहुत सारे पुलिस आर्मी को भेजा गया और सब कोई को पकड़ पकड़ के कहाँ किया गया, जेल के अंदर बंद, बहुत को लात वात मारा गया, मारपीट करके फाइनली इसको दबाया गया, इस प्रोटेस्ट को। यहाँ तक कहानी समझ में आया? चलो, क्यों बॉन्ड्स को जलाया जा रहा था पता ही है, क्यों ये वाला कराए थे हम लोग,
नहीं सर ये नहीं हुआ।
सुन ठीक नहीं हुआ तो आज सुनो, यहाँ पे तुमको देखने को क्या मिलता है कि यहाँ पे क्यों यहाँ पे बर्निंग हो रहा था इस बॉन्ड्स का, समझना, क्योंकि यहाँ पे एग्रीकल्चर क्या देखने को मिलता है तुमको, इंडिया के बहुत सारे पार्ट्स में नया सेटलमेंट चीज आया था परमानेंट सेटलमेंट के बदले, क्योंकि परमानेंट सेटलमेंट सक्सेसफुल नहीं थी, पता है तुमको। परमानेंट सेटलमेंट कहाँ पे इम्पोज किया गया है पता है, बंगाल। अब डेक्कन वाले एरिया में इम्पोज करना था तो इनको क्या था कि परमानेंट सेटलमेंट सक्सेसफुल है नहीं, तो यहाँ पे एक नया सेटलमेंट लेके आएंगे, उसका नाम क्या होगा, रैयतवाड़ी, ठीक है। तो यहाँ पे फाइनली एक नया सिस्टम आता है जिसका नाम होता है नया रेवेन्यू सिस्टम, जो कि रैयतवाड़ी है। क्यों? क्योंकि परमानेंट सेटलमेंट सक्सेसफुल नहीं हुआ है, तो जो चीज नहीं हुआ उसको फिर से क्यों करेंगे, यहाँ पे नया कुछ करेंगे। तो यहाँ पे एक रैयतवाड़ी करके सेटलमेंट तुमको देखने को मिलता है। अच्छा, उसके बाद तुमको क्या देखने को मिलता है, 1810 के बाद से यहाँ के एग्रीकल्चर, ये तो चीज पढ़ाए थे, एग्रीकल्चर क्या होने लग गया था, बहुत ज्यादा प्राइस हाइक कर गया था, जिस कारण से फायदा किसको होने लग गया था, सिर्फ और सिर्फ जमींदार को। क्यों? क्योंकि जमींदार के पास मैक्सिमम लैंड होता था। अब जब एग्रीकल्चर प्राइस हाइक हुआ तो क्या हो गया कि इनको तो रिवेन्यू फिक्स था कि इतना ही रुपया देना है, जिस कारण से क्या होने लग गया कि उनको इतना रुपया दे देते थे, बाकी फायदे में कौन रहता, सिर्फ और सिर्फ जमींदार। इंटरमीडिएट का भी काम करते थे पता है, बीच वाला का, जिसमें वो लोग क्या करते थे कि यहाँ से भी पैसा लेते थे वहां से भी पैसा लेते थे, जिस कारण से क्या होता है सिर्फ और सिर्फ जमींदार ही ग्रो कर रहे थे। इसीलिए इनको क्या रियलाइज होता है कि धीरे धीरे जमींदार क्या हो जाएगा, हमसे भी ज्यादा पावरफुल हो जाएगा। बताई थे कैसे, उन पांच रुपए, पांच रुपए, दस रुपए, इधर पांच रुपए दे रहा था, कुछ दे ही नहीं रहा था। तो इस तरह से इनको रियलाइज क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ जमींदार पावरफुल होगा, इसलिए एक नया सेटलमेंट लाना जरूरी है। इसी में हम लोग एक ECONOMICS का नाम पढ़े थे, याद करो क्या, तो ये क्या, ये एक नया थ्योरी दिए थे जिसमें ये क्या बात किए थे कि हम लोग क्या करेंगे, सर्वे होगा, था ना, कि गरीब के साथ थोड़ा कम पैसा और अमीर के साथ एवरेज रेंट निकाल करके हम लोग फाइनली डिसाइड करेंगे कौन कितना टैक्स देगा। किसी के पास ज्यादा लैंड है तो वो ज्यादा टैक्स देगा, किसी के पास कम लैंड है तो कम टैक्स देगा। यहां तक कोई दिक्कत है? चलो, जब ये सारा कुछ चल रहा था उसी में तुमको देखने को मिलता है कि नया सेटलमेंट आया जिसका नाम क्या था, रैयतवाड़ी। रैयतवाड़ी में जमींदार को क्या रखा जाएगा, नहीं रखा जाएगा। रीजन क्या है, क्योंकि अगर जमींदार रहेंगे तो फिर से फिर ग्रो कौन करेगा, सिर्फ और सिर्फ जमींदार। और यही तो ब्रिटिश नहीं चाहते। तो ब्रिटिश बोले कि अब हम डायरेक्ट आएंगे, डायरेक्ट काम करेंगे, इससे फायदा क्या होगा कि कल दिन कोई इंसान अगर बोलेगा कि हमको पैसा नहीं है तो हम उसका हेल्प कर देंगे, तो हम क्या हो जाएंगे, उसकी नजर में अच्छा बन जाएंगे। लेकिन ये चीज देखने को तुमको नहीं मिलता है, क्यों? क्योंकि ब्रिटिश का रवैया शुरू से ऐसा था कि हमको प्रॉफिट ही करना है। तो जब कोई इंसान आता था लोन लेने, मतलब टैक्स लेने के लिए, अगर किसी के पास पैसा नहीं है और वो बोलता था कि पैसा नहीं है, तो उसको ब्रिटिश क्या करती थी, उसको मारती थी, ठीक है, उसको सताती थी, उसको मारती थी, उसके साथ ब्रूटल किलिंग किया जाता था। ये सारा कुछ तुमको देखने को मिलता है। इसी तरह से क्या होने लग गया, यहाँ के लोगों को बहुत ज्यादा सताया गया और फिर फाइनली ब्रिटिश क्या करने लगी, इनको सता रही थी और एक नया सेटलमेंट लेके आई है, क्या नाम है उसका, रैयतवाड़ी। हम लोग रैयतवाड़ी लिखेंगे। हम लोग किए कहाँ थे तक समझो इस चीज को। हाँ, उसके बाद क्या होता था, अगर वो पैसा नहीं दे पाए तो उनके क्रॉप को भी सीज कर लिया जाता था, ठीक है, उनको फाइन भी लगाया जाता था। मान लो एक महीना नहीं दे पाए, जनवरी मंथ में नहीं दे पा रहे हैं, कोई बात नहीं, फरवरी मंथ में तीस रुपया ज्यादा करके दे दीजिएगा, ठीक, नहीं हो पाया साठ रुपया ज्यादा करके दीजिएगा, नहीं हो पाया, तीन चार महीना सह लिए, जब नहीं सह पाया तो फिर मारना शुरू कर दिए, सारा कुछ करना शुरू कर देते थे। और किसान भी क्या होता था, चुपचाप भाग जाते थे। इवन आज भी तुम देखना कि राजस्थान सब वाले एरिया में जब किसान नहीं दे पाता है पैसा तो क्या करते वो लोग, सुसाइड कर लेते हैं, ठीक है, मैक्सिमम सुसाइड तुमको देखने को मिलता है। अब देखो ये सारा कुछ तुमको इवन इंडिया में भी देखने को मिलेगा। सरकार क्या करती है, किसान को लोन देती है। अगर एग्रीकल्चर नहीं अच्छा होता तो किसान लोन माफ भी कर देती है, ये सब पता होगा ही तुमको, ठीक है। तो ये सारा कुछ शुरू से देखो अभी चल रहा है, कितना बढ़िया सिस्टम है कि किसान हमारा नहीं खत्म हो। किसान अगर लोन लिए नहीं कर पाए एग्रीकल्चर, क्योंकि एग्रीकल्चर सिर्फ और सिर्फ नेचर का गेम है। अगर नेचर जरा सा कुछ कर दिया तुम्हारा एग्रीकल्चर नहीं होगा। और अगर नेचर के खिलाफ के कारण अगर मानसून नहीं आ पाया, खेती नहीं हुआ, तो सरकार क्या करती है, पैसा माफ कर देती है। तुमको पता है ये सारा कुछ कि किसान आत्महत्या ना करे। अब देखो, अब आखिरकार बात है, जब हम लोग बात कर रहे थे ब्रिटिश इतना ज्यादा सता रहे थे, ब्रिटिश इतना कुछ कर रहे थे, इसी बीच में तुमको देखने को क्या मिलता है कि हम लोग आखिरकार जो कल्टीवेटर्स हैं, जो खेती कर रहे हैं, वो आखिरकार कैसे अपना जिंदगी को गुजारेंगे। दूसरा चीज क्या, अपना जिंदगी कैसे गुजारेंगे और वो जो अपना बेसिक नीड्स का सामान है वो सब कैसे खरीदेंगे, क्योंकि इनको क्या करना है, अपना खेती भी करना है, खेती कर, ऐसे तो खेती नहीं होता, उसके लिए तुमको क्या करना होगा, हल वल खरीदना होगा, मशीन खरीदना होगा, सीड्स खरीदना होगा, पैसा तो खर्चा करना ही है। उसके बाद वो पैसा खर्चा करने के बाद तुमको पैसा सेव करना है, तुमको वो टैक्स भी देना है, तो इतना करना, तुम समझ रहे हो कितना मुश्किल काम होगा। तो इसी चीज़ को देखने को मिलता है कि वो लोग कल्टीवेटर अपना ज़िंदगी कैसे गुजार रहे हैं, जबकि उनको अपना बेसिक नीड चाहिए जो डेली यूज़ करते हैं, दो रोटी चाहिए दो वक्त का, ठीक है, रोटी प्याज तो कम से कम चाहिए। चलो उसके बाद इनको क्या है, उनको हल भी खरीदना है खेती करने के लिए वही पैसा में, ठीक है, उसके बाद कैटल्स भी खरीदना है, उसके बाद तुमको अपने बच्चे का शादी भी कराना है, ठीक है, सबसे इम्पोर्टेंट ये, ये बस ये पॉइंट, तो यही पॉइंट हमको समझ में नहीं आता क्यों ऐसा, बस शादी बोलते हैं आधा बच्चा ऐसे खुश हो जाता है शादी, ठीक है। तो ये तीन काम किसी भी किसान के लिए सोचो कितना बड़ा होगा, जिसके पास पैसा नहीं हो पा रहा, तुमको बात करें किस खेती करके, क्योंकि उसको टैक्स देना है सरकार को, नहीं दे पाएगा तो ये अपना बेसिक नीड भी करना है, प्लग खरीदना है, कैटल्स खरीदना है, तो कैसे मैनेज कर सकता है ये सारा कुछ। अच्छा, ये सब चीज़ के लिए उनको क्या करना होगा, सिंपल चीज़ क्या है कि तुमको बोरो लेना होगा, किससे, मनी लैंडर से, क्योंकि ब्रिटिश तुमको पैसा देगी नहीं देगी, देगी भी कब, जब तुम ब्रिटिश को बोल पाओगे, ठीक, ठीक है, तुम बोलोगे तब ना देगी। अब तुम उसको कैसे बोलोगे, तुम अभी लिटरेसी समझ जाओ तभी तब तो समझ सकते हो क्या हो रहा होगा, ठीक है। <laughs> तुम बस ऐसे ही करोगे, हाँ, हाँ, ठीक, तो वो तो समझ नहीं पाएगा फाइनली हो क्या रहा है, ठीक है। तो यही सारा कुछ तुमको देखने को मिलता है कि इन लोगों को ये सारा लोन किससे लेना पड़ा था, मनी लैंडर से, क्योंकि मनी लैंडर लोग कौन थे, इंडियंस थे, ठीक है। तो ये लोग वहां से जाके पैसा आराम से मांग सकते थे। दूसरा चीज देखो क्या है कि लेकिन क्या था, जब एक बार ले लेते थे लोन, तो लोन को चुकाएंगे कैसे, उनके ऊपर प्रॉब्लम हो जाता था। क्यों, आज भी तुम देखना, तुम किसी दोस्त को दस रुपए दे दो, वो तुमको इज्जत से लौटा देना तो बहुत बड़ा बात होता है, ठीक है। वो नहीं लौटा, उसके पास है ही नहीं पैसा, तो सब काम कर लेगा, पैसा नहीं लौटाएगा। चलो, तो ये सारा तुम्हें प्रॉब्लम देखने को मिलता है कि एक बार वो लोन ले लिए थे, फिर क्या होता है, लोन नहीं चुका पाते थे। अब मनी लेंडर तो ऐसे लोन नहीं देता था, वो क्या देता था, इंटरेस्ट के साथ लोन देता था कि इस महीने में इतना, फिर नहीं दे पाओगे इतना इतना। अब कोई इंसान लोन नहीं दे पा रहा तो इंटरेस्ट क्या हो रहा है, धीरे धीरे उसका बढ़ते जा रहा है। किसान के साथ हालत क्या हो रहा है, धीरे धीरे और खराब होते जा रहा है। किसान करे भी तो क्या करे, किसान के पास पैसा हो तब तो जाके दे, किसान के पास पैसा नहीं हो। प्रॉब्लम किसके साथ दिख रहा है, सिर्फ और सिर्फ किसान के साथ ही तुमको प्रॉब्लम दिखते हुए दिख रहा है, क्योंकि वो लोग पूरी तरह से डिपेंड किस पे हो गए हैं, मनी लैंडर्स के ऊपर डिपेंड है। अब देखो, क्योंकि मनी लैंडर्स नहीं पैसा चुका पा रहा तो मनी लैंडर्स का पावर क्या हो रहा है, धीरे धीरे और पावरफुल होते जा रहा है, किसान धीरे धीरे और कर्ज के तले दबते जा रहे हैं। चलो, इसी के साथ तुमको देखने को क्या मिलता है कि अब यहाँ पे ऐसा सिचुएशन हो गया था, क्योंकि बहुत ज्यादा कर्ज में ये लोग डूबे होते, एटीन फोर्टीज में ऐसा सिचुएशन था कि यहाँ पे कभी भी रिवोल्ट हो सकता था। समझो क्यों, जब तुम्हारे पास हारने के लिए कुछ ना हो तब तुम क्या करोगे, जान दे दोगे। समझ में आएगा? जब तुम्हारे पास कुछ नहीं है, तुम कंगाल हो चुके हो, अब पीजेंट के पास कुछ भी नहीं है, ठीक है, उनके पास है कि उनका हालत पूरा खराब हो चुका है। तब 1840 का समय था जब यहाँ पे लग रहा था कि कुछ भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि इनके पास पैसा है ही नहीं। समझ में आ रहा है ना, इनके पास कुछ नहीं है, है ही नहीं कुछ, तो ये लोग कुछ भी कर सकते हैं यहाँ के लोग। तो ये सिचुएशन तुमको ब्रिटिश लोग के साथ भी देखने को मिलता है कि ये लोग कुछ भी अब कर सकते हैं। अब यहीं पर तुमको क्या देखने को मिलता है, यहाँ तक कहानी समझ में आया कि नहीं आया? सिचुएशन बहुत खराब है, यहाँ तक एकदम रोक के रखना है। 1840 का समय है, ब्रिटिश को लग रहा है कि कुछ भी हो सकता है क्योंकि सब कर्ज के तले दबे हुए हैं। अब सुनो, कॉटन बूम का समय आता है। कॉटन समझ में आता है तुम लोगों को? कपास बोलते हैं ना हिंदी में, कपास ही बोलते हैं ना, हाँ। सो बूम मतलब क्या, कपास अचानक तुमको दिखेगा कि मैक्सिमम मात्रा में हो रहा है। कैसे? इंडिया में। सुनो, कॉटन पहले जो ब्रिटेन को कौन सप्लाई कराता था? सिर्फ और सिर्फ अमेरिका। आधा से ज्यादा कॉटन कौन होती थी? सिर्फ और सिर्फ थ्री थ्री बाय फोर्थ सिर्फ और सिर्फ अमेरिका ही उसको सप्लाई करता था, ठीक है। लेकिन बात समझो कि सिर्फ और सिर्फ जब अमेरिका सप्लाई कर रहा है तो ब्रिटिश को क्या लग रहा होता था, ब्रिटिश हमेशा क्या करती थी, एक अल्टरनेटिव सोच के चलती थी, क्योंकि ब्रिटिश को था कि अगर सिर्फ और सिर्फ अमेरिका कर रहा है तो कल दिन अगर अमेरिका नहीं करेगा या मेरा उससे लड़ाई हो जाएगा तो हम फिर किससे कॉटन लेंगे। ब्रिटिश तुमको पता है बहुत ज़्यादा दूर तक सोचती थी हमेशा। तो वो लोग क्या करते हैं, ब्रिटिश के ऊपर ये बहुत बड़ा टेंशन था कि हम लोग सिर्फ और सिर्फ अमेरिका के ऊपर डिपेंड नहीं रह सकते हैं। मतलब समझ रहे हो, तुमको अगर कोई इंसान, एक ही इंसान मदद कर रहा है तो तुम सोचो कि कल दिन उसके साथ कुछ हो गया तो फिर तुमको मदद कौन करेगा, इसलिए तुम बैकअप प्लान हमेशा लेके चलो, ठीक। यहाँ चीज तुमको यही देखने को मिलता है, ब्रिटिश भी क्या कर रहे होते हैं, अब इसको अफसोस अलग एंगल से जोड़ा, ठीक है, फिर, फिर बोलने वाला था प्रिंस को, लेकिन हम देख ले तो फिर ऐसा रुक गया, ठीक है, नहीं बोलेंगे, बाद में बोलेंगे। तुम ना वो, वो, हम समझे तुम कहाँ तक जा सकता है, लेकिन बात समझो क्या कि सिर्फ और सिर्फ क्या था अमेरिका में ये लोग ए, कर रहे थे, तो ये लोग क्या सोचे कि सिर्फ अमेरिका के ऊपर डिपेंड नहीं रहेंगे, ये लोग और भी जगह सोचते थे क्या कि कॉटन हो। इसके लिए क्या करते हैं ये लोग अल्टरनेटिव सोर्स ढूंढना शुरू करते हैं कि और कहाँ से हम लोग कॉटन ले सकते हैं। दूसरा चीज क्या, 1857 में तुम्हें देखने को क्या मिलता है, कॉटन सप्लाई एसोसिएशन बनता है ब्रिटेन में। 1859 में मैनचेस्टर कॉटन कंपनी बनती है वहां पे। क्यों बन रही है, देखो इनका एम क्या है, ये सारी कंपनी बन रही है, नाम से ही पढ़ो ना क्या लिखा हुआ है, कॉटन सप्लाई एसोसिएशन। सिर्फ काम क्या रहेगा कि आखिरकार ये लोग बात करेंगे कि हम लोग कैसे कॉटन और भी वर्ल्ड में बढ़ा सकते हैं। समझ, सिर्फ अमेरिका ही जो कर रही है क्यों करेगी, पूरे वर्ल्ड में क्या होना चाहिए, कॉटन ही कॉटन होना चाहिए, ताकि हमको सबको ही कॉटन का हेल्प कर सके, सिर्फ अमेरिका ही ना करे, क्योंकि कल दिन अमेरिका अगर नहीं कर पाएगी तो कौन देगा हमको। इसके लिए इनका ऑब्जेक्टिव सिंपल था कि कॉटन क्या करे, every part in the world, विश्व के हर कोने में क्या हो, कॉटन की खेती होना शुरू हो जाए, ताकि क्या हो जाए, क्योंकि पता ही है तुमको कि ब्रिटिश क्या की हुई है, ब्रिटेन क्या हर इलाके पे अपना कब्जा की हुई है, तो इनको था कि अगर जहां पे मेरा कब्जा है वहां पे ही हम अगर कॉटन का खेती करना शुरू कर देंगे। समझो क्यों, अमेरिका क्या हो चुकी है एटीन हंड्रेड तब टाइम में इंडिपेंडेंस है, पता है ना, याद ही होगा पिछले क्लास से कुछ कुछ। सुनो, क्योंकि अमेरिका में इंडिपेंडेंस है, वहां से कॉटन सप्लाई हो रहा है, इंडिपेंडेंस है, तो कल दिन अगर अमेरिका बोल देगा कि हम नहीं देंगे कॉटन, तब क्या करेंगे? इसके लिए इनको क्या था, एक अल्टरनेटिव सोर्स खोजना ही था। तो इनके मन में आया कि जहां पे मेरा कब्जा है, जहां पे हम गुलाम बना के रखे हुए हैं, वहीं पे अगर हम कॉटन ग्रो करवाएं तो क्या हमको अमेरिका से हेल्प लेना होगा? उस पर तो सिर्फ और सिर्फ मेरा ही राज होगा। तो इसीलिए तुमको क्या देखने को मिलता है, कॉटन सप्लाई, कॉटन मैनचेस्टर कब 1857 और मैनचेस्टर कब 1859, याद रखना, ठीक है। कॉटन सप्लाई एसोसिएशन 1857, मैनचेस्टर 1859 बन गया। एम क्या था कि to encourage cotton in every part of the world, ठीक है। तो जितने भी तुम्हारे विश्व में के हर कोने में क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ कॉटन की खेती हो, कपास की खेती हो, इसका ये लोग जिम्मेदारी देते हैं। अच्छा, जब विश्व के हर कोने का बात चल रहा है, खेती का बात चल रहा है, तो इंडिया तुम्हारा पीछे कैसे रह सकता है? क्योंकि इंडिया का मिट्टी तुमको पता ही है, ठीक है, ये भारत देश है मेरा, वही वाला सुटेबल। तो यहाँ का लोग क्या थे तुम्हारा, तुमको है ना कि सोने की मिट्टी करती है बसेरा ये भारत देश। सुनो, अब यहाँ पे क्या है कि यहाँ का सॉइल बहुत ही ज़्यादा सूटेबल है, तुमको पता है। यहाँ पे एप्पल, बनाना, केला, नारंगी सब लगा दो, ठीक है, अनार वनार सब होता है, ठीक है, ओपियम ओपियम जो लगाना है लगाओ, सब होगा। हम तुमको पता, देखे भी होगे कहीं कहीं गांजा का खेती होता है। तो इंडिया ऐसा जी कि यहाँ का मिट्टी में कुछ भी लगा दो तुमको दिखेगा कि हो ही रहा है, चाहे वो करप्शन भी क्यों ना रहे, उसका भी सीड लगाओ, बहुत ज़्यादा मात्रा में फैलना शुरू हो जाता है। तो इंडिया ऐसा ही चीज़ है। चलो, तो इस चीज़ में क्या ये यहाँ का बहुत, यहाँ का सॉइल बहुत ही अच्छा कंफर्टेबल है। दूसरा चीज़ यहाँ का क्लाइमेट बहुत ही सही है, तुमको पता ही है हर तरह का क्लाइमेट है, ठंडा गर्मी मौसम सब तरह का चलता है, मीडियम भी रहता है कि आज ठंडा है गर्मी पता ही नहीं चल पा रहा है। तो ये क्लाइमेट ही ऐसा है यहाँ का, जिस कारण से यहाँ के लोग को क्या था कि कॉटन यहाँ पे आराम से, थैंक्स सीरियसली थैंक्स, सही मेरा बहुत दर्द हो रहा था, नहीं बोल पा रहे थे, लगातार बोल रहे थे, बीच में बोल दिया करो तो हमको आराम लगता है। सुनो, अब नहीं तुम लोग मत ही बोलना, तुम लोग हर बात पे बोलने लगे होगे तो हमको पूरा आराम ही दे दोगे कि जाइए अब नीचे आप बैठिए, फिर आप बोलिए बंद कर दो क्लास। सुनो, तुमको क्या देखने को मिलता है, शुरू हो गया आप, सुनो मेरा बात। अब क्या है कि इनको सबसे पहला चीज यहाँ का सॉइल बहुत अच्छा था, यहाँ का क्लाइमेट बहुत अच्छा था। दूसरा सबसे बड़ा चीज यहाँ पे क्या है, चीप लेबर। समझ में आया? जब एसोसिएशन बैठ के बात किया कि कहाँ पे लगाना है कॉटन, तो सबसे पहला लिस्ट में नाम किसका आया, इंडिया। क्यों बोला गया? क्योंकि यहाँ का सॉइल है मस्त, क्लाइमेट है मस्त, और लेबर तो मस्तम मस्त, ठीक है। तो यहाँ पे तुमको फाइनली, क्योंकि यहाँ के लेबर क्या हो रहे हैं, बहुत सस्ते में आराम से आ रहे हैं, ठीक है। यहाँ के तुमको पता ही है, बिहार का तुम देखना, बिहार विहार के यहाँ के इंडियंस के लेबर, खास करके बिहार के देखना, हर कोने में लेबर अवेलेबल है। कभी भी तुम साउथ से कोई कोई आया है आज तक इंडिया इधर साइड में, कभी तमिलनाडु सबसे ट्रेन पकड़ना, हाँ तुम एसी स्लीपर किसी में भी पकड़ना, तुमको इतना भीड़ दिखेगा ना, पूरा बिहार के लोग बैठे हुए रहते हैं, क्योंकि दूर में काम करते हैं मुंबई मुंबई का एरिया में, तो साउथ से वो लोग सब आ रहे होते हैं तुम्हारा बिहार के एरिया में छुट्टी वुट्टी के टाइम पे। तो यहाँ के सब लोग क्या हुए, हर जगह में फैले हुए सिर्फ और सिर्फ लेबर का काम है, क्योंकि यहाँ पे तुमको लेबर बहुत ही सस्ता देखने को मिलता है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे क्या किया गया, कॉटन उगाने का बात किया गया। चलो, जब तुम्हारी एसोसिएशन बैठी, फाइंड आउट की, तो उनको पता चला क्या कि इंडिया सबसे सूटेबल है कॉटन के लिए, खेती करने के लिए। तो ये लोग क्या करते हैं, यहाँ पे जो चीज़ का डर था वही चीज़ यहाँ पे देखने को मिला कि अमेरिका में एक सिविल वार छीटा, तुमको पता ही है, ठीक है। जैसे ही अमेरिका में 1861 में सिविल वार होता है, तो सिविल वार जब चल, सिविल वार मतलब पता ही है क्या है होता है, सिविल वार एनिस बताओ, सिविल वार मतलब क्या, हिंदी नहीं पूछते हैं हम, गृह युद्ध मतलब क्या, मतलब दो एक ही तुम्हारे जो कंट्री उसमें क्या हो रहा है, दो रिलीजन या फिर दो कम्युनिटी के बीच में क्या होने लग गया, वार शुरू हो गया। आ,
सर सिक्सटी में हुआ था ना एटीन हंड्रेड सिक्सटी
हाँ तो सिक्सटी में वार हो रहा है तो सिक्सटीज में हो रहा है, नहीं समझ, सिक्सटी में सिर्फ नहीं हो रहा है, सिक्सटीज में हो रहा है। मान के चलो कि अगर हम बोलेंगे कोविड कब हुआ तो बोलोगे 2020 में ना हुआ था, लेकिन उसका इम्पैक्ट कब देखने को मिला, ट्वेंटीज में देखने को मिल रहा है, समझ रहे हो कि नहीं। तो वही अब बात समझो क्या कि अब जब सिविल वार का सिचुएशन है तो इसमें अगर तुम बोलोगे, अगर ब्रिटिश जाकर ब्रिटेन जाके बोलती कि नॉक नॉक कॉटन चाहिए, तो क्या अमेरिका उसको कॉटन देता? सिंपल से समझो, देता कभी नहीं देता। लिखो एक बार रैयतवाड़ी सिस्टम।
लिखना भी है सर।
ये तो सुनो, सुनो एक बात सुनो, रैयतवाड़ी समझ में आया कि नहीं आया? आया, आ गया ना कि परमानेंट सेटलमेंट में क्या है कि बीच में मीडिएटर का काम करेंगे जमींदार, और इसमें जमींदार को हटा दिया गया है और ये किया। सिर्फ, सिर्फ एक चीज लिख लो कि रैयतवाड़ी को इंप्लीमेंट कौन किए थे, पता है किसी को? रैयतवाड़ी को इंप्लीमेंट कौन किए थे? थॉमस मुनरो, ठीक है,
थॉमस मुनरो, हाँ सर लिखा हुआ है सर, बुक में है सर।
है ना। सुनो, महलवाड़ी सिस्टम लिख लो, महलवाड़ी है नहीं है, महलवाड़ी सिस्टम नहीं, ये, ये लिख लो।
सब लिखवा दीजिए
नहीं नहीं महलवाड़ी नहीं, सुनो बात क्या है कि महलवाड़ी है नहीं, लेकिन अगर तुमको क्या बोल रहे हैं कि आगे काम देगा, क्योंकि तुम महलवाड़ी पढ़ोगे, तीन तरह के सेटलमेंट है, क्योंकि
बोलिए सर। रैयतवारी क्या बोले थे? वो भी लिख लेते हैं।
सुनो रैयतवाड़ी तो उसमें लिखा हुआ ही है ना, उसमें
हाँ ये तो है ये।
रैयतवाड़ी समझ में आ गया ना क्या है, ठीक, सीधे लिखो महलवाड़ी।
महलवाड़ी। हमसे ले लो, दे देते हैं।
ये क्या बात हुआ कि पेज भर जाएगा।
बोलिए सर।
सुनो, the Mahalwari system was introduced by, देखो महलवाड़ी प्रणाली 1822 में, हिंदी में कितना है हिंदी मीडियम, ठीक नहीं लिखा रहे, सुनो। इधर Mahalwari system was introduced by Holt Mackenzie, Holt Mackenzie, H O L T, Holt Mackenzie,
sir Mackenzie का spelling
M A C K E N E N Z I E,
M A C K E N Z I E
Holt Mackenzie in 1822,
in eighteen hundred क्या सर?
22,
फिर से बोलिए सर। होप मतलब
and it was, it was reviewed by, and it was reviewed under Lord William Bentinck, Lord William Bentinck in 1833,
and under के बाद क्या बोले sir?
Lord William Bentinck in 1833,
Lord William Bentinck
Lord William Bentinck, पता ही है Lord William Bentinck governor general थे।
Hindi बोल। Bentinck का स्पेलिंग बोलिए।
सुनो लिखो, हाँ, B E N C T I C K, B E N T I C K
बेंटिक का spelling B Bentinck के बाद ई एन
इन 1833। अब सुनो, महलवाड़ी प्रणाली 1822 में हॉल्ट मैकेंजे द्वारा शुरू की गई थी और
लिखो
भाई आया देख रहा
1833 में लॉर्ड विलियम बेंटिक के तहत इसकी समीक्षा की गई थी। अब सुनना बात को, क्योंकि गवर्नर जनरल बड़ा पोस्ट किसका है, गवर्नर, तो नाम किसका ज़्यादा हो जाता है, बेंटिक का नाम हो जाता है। समझ में आया कि नहीं? क्योंकि ये जैसे कि मान के चलो कि कोविड के समय में लॉकडाउन करने के लिए सिर्फ मोदी डिसाइड नहीं किए होंगे, और भी बहुत आदमी डिसाइड करके डिसाइड करते हैं। तुमको पता है क्योंकि डेमोक्रेसी है, पार्लियामेंट्री डिसीजन होता है, सबको मिलके पीएमओ कम से कम डिसाइड करेगा तभी कुछ होगा। सब सब मिलके डिसाइड किए, लेकिन अगर कुछ नेगेटिव हो तो नाम किसका फंसता है, सिर्फ और सिर्फ एक ही इंसान का। यही चीज़ दुनिया है, समझ में आया कि नहीं? इसलिए वहाँ पे क्योंकि अब मान के चलो क्लास में कुछ अच्छा हो जाएगा तो नाम किसका होगा, सिर्फ और सिर्फ हम नाम लेके निकल लेंगे, समझे क्या? मेरे सामने हुआ वही चीज़ है। लिख लिया ना, हिंदी में लिख लिया ना, चलो उसके बाद लिखो, this system was introduced in, this system was introduced in North West Frontier,
भाई ENGLIsh में।
system
because this system was, वही बोल रहा है उसे, this system was introduced in North West Frontier, North West Frontier, Agra Central Provinces,
क्या हुआ हमको काहे बोल रहे हैं सर खाली आज
Agra North West, Agra Central Provinces, Gangetic Plain, Gangetic Valley, Punjab etcetera.
हो गया।
हिंदी में मत लिखा।
हो गया ना? हाँ, नाम ही उसमें।
हाँ सर,
चलो उसके बाद तीसरा पॉइंट लिखो, they had element of both zamindari and ryotwari system.
क्या sir?
They had element of both, elements of both the zamindari and ryotwari system. उसके बाद एक पॉइंट लिखो, here revenue was collected,
sir थोड़ा जोर से।
revenue was collected,
डर जाएंगे सर सर।
revenue was collected by village headman और village leader. It was collected by village headman और विलेज लीडर। हिंदी में पता है कि जो मु-, गांव के मुखिया होते थे वही इसका, अ, टैक्स ही करते थे। और एक लास्ट लिख लो, it was, uh, inter-, it was introduced in the concept of, it introduced the concept of average rent for different soil classes.
Concept of
Concept, it introduced the concept of average rent for different soil classes. समझ में आ रहा है? हर एक सॉइल के लिए हर एक अलग-अलग रेंट, जो कि तुम्हारा बात किए थे हम लोग, जिसका भूमि अच्छा होगा उसके लिए अलग रेंट होगा, जिसके लिए खराब होगा। चलो
हो गया सर। हो गया ना सर?
महलवाड़ी समझ में आ गया। इसमें तुम्हारा कौन हेड कलेक्ट करते थे? तुम्हारे विलेज हेडमैन कलेक्ट करते थे। अच्छा सुनो, बंद करो, ठीक है,
विकास कर दो भाई जाके।
हम इसको और लेके जाते हैं।
जॉबलेस।